हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। दोस्तों, mufti ipo, happy forgings limited ipo, RBZ jewellers ipo, इन तीनों आईपीओ की कल लिस्टिंग होगी और आज आपने देखा gmp में बड़ा उलटफेर हुआ है, क्योंकि लिस्टिंग जो हुई है दो आईपीओस की वो काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग होती हुई देखने को मिली है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दोनों आईपीओ अगर आप देखेंगे तो ट-, मुफ-, मुथूट का हो या फिर सूरज का हो, दोनों ने डिसअपॉइंट किया है और दोनों की क्लोजिंग लगभग दिन के एंड पर आती हुई देखने को मिली है। इस वीडियो में हम तीनों आईपीओ को कवर करने वाले हैं, क्रेडो, आरबीजेड और happy forgings. तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले अगर अपन मार्केट की करंट डायरेक्शन देखेंगे दोस्तों, तो डेफिनेटली मार्केट यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी डायरेक्शन में ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहे हैं। अभी निफ्टी में 91 पॉइंट्स की तेज़ी आती हुई देखने को मिली है और सबसे पहला अपना जो आईपीओ है वो happy forgings का। तो यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये के 17 शेयर आपको मिलते हुए देखने को मिले होंगे। एंड करंटली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 35% शेयर रिटेल को ऑफर किए गए थे और यहाँ पर करंटली ग्रे मार्केट जो है 28% के करीब चल रही है, लगभग दो सौ पैंतीस रुपये का मुनाफा यहाँ पर एक शेयर पर आपको पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और एक टाइम पर ये ग्रे मार्केट चार सौ साठ रुपये पर भी आती हुई देखने को मिल गई थी। तो ऑलमोस्ट 50% का ग्रे मार्केट जो है वो श्रेड होता हुआ देखने को मिला है अपने को। लेकिन करंट अगर ग्रे मार्केट को प्रॉफिट में कन्वर्ट करें तो तीन हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये का मुनाफा यहाँ पर एक लॉट पर अपने को बनता हुआ देखने को मिल रहा है करंट सिचुएशन के हिसाब से। उसके बाद अगर अपन बात करें mufti ipo की, तो दोस्तों mufti ipo में दो सौ अस्सी रुपये के आपको तिरपन शेयर मिलेंगे और यहाँ पर करंट अगर ग्रे मार्केट देखेंगे तो अस्सी रुपये पर चल रहा है। एक टाइम पर यहाँ पर वन सिक्सटी रुपीज़ के भी आसपास ग्रे मार्केट पहुँचता हुआ देखने को मिल गया था। और यहाँ पर अगर अपन प्रॉफिट पर लॉट की बात करेंगे तो चार हज़ार दो सौ चालीस रुपये का मुनाफा आपका पर लॉट पर होता हुआ देखने को मिल सकता है। टेंटेटिव है क्योंकि दोस्तों अभी आपने देखा होगा ग्रे मार्केट के अकॉर्डिंग कुछ भी नहीं होता हुआ देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर अपन फाइनल आईपीओ की बात करें तो वो है आरबीजेड ज्वेलर्स का आईपीओ। इसकी ग्रे मार्केट में कोई कामकाज नहीं है, चांसेस काफ़ी हाई है कि ये आईपीओ नीचे भी लिस्ट हो सकता है। तो इस आईपीओ में डेफिनेटली यही सलाह होगी कि अभी थोड़ी दूरी बना के रखेंगे अगले क्वार्टरली रिजल्ट तक। रही बात दोस्तों इन दोनों आईपीओ की, तो दोस्तों खरीदारी के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो मेरे हिसाब से लिस्टिंग के दिन आप खरीदारी ना करें। जी हाँ, लिस्टिंग के बाद आप डेफिनेटली आपको मौके मिल सकते हैं इस आईपीओ के अंदर लोअर लेवल्स पर बाइंग के। तो लिस्टिंग के दिन डेफिनेटली mufti jeans हो या फिर happy forgings हो, दोनों में खरीदारी की सलाह नहीं होगी। डेफिनेटली अभी थोड़ा वेट करके चलेंगे अपन इन दोनों आईपीओस के अंदर लिस्टिंग के दिन। रही बात उन लोगों की जिन लोगों को अलॉटमेंट मिला है, तो उन लोगों को डेफिनेटली दोस्तों आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अपना आईपीओ में और नीचे में अगर आपको एंट्री मिलती है अपने, अ, सेलिंग प्राइस से तो डेफिनेटली आप एक बार सोच सकते हैं। बाकी जिन जिन को अलॉटमेंट मिला है लिस्टिंग का जो प्रॉफिट है उसको आप एंजॉय करें। बाकी और भी अपने आगे दो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में आईपीओ आते हुए देखने को मिलेंगे, उन पर फोकस करेंगे। एंड होप सो आपको वीडियो पसंद आया हो। इस वीडियो में हमने प्रॉफिट पर लॉट से लगाकर एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस से लगाकर बाय करना चाहिए या नहीं, नहीं करना चाहिए, सब पर बात करिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस वीडियो।